हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो माई चैनल सिग्मा एजूकेशन तो हम बात कर रहे थे साइकलोजी के जो 200 कोश्चन है वह हमें सॉल्ब करने हैं ठीक है जो की काफी कोश्चन हम सॉल्ब कर चुके हैं तो इस वीडियो में हम कंटिन्यू करेंगे कोश्चन 68 से जैसा कि आप लोग देख रहे हैं ठीक है चलिए स्टार्ट करते हैं कोश्चन है इन कॉंटेक्स्ट ऑफ प्रोग्रेसिव एजूकेशन जो प्रोग्रेसिव एजूकेशन है उसके कॉंटेक्स में विच वन अफ फॉलोविंग स्टेटमेंट इस ट्रू जोन डेवी के अनुसार समुचित है ठीक है तो जोन डेवी के जो अनुसार है जोन डेवी के अकॉर्डिंग कौन सा जो इसमें स्टेटमेंट है वो हमें इसमें फाइंड आउट करना है दोनों इसमें को समझना है को समझन क्या कह रहा है ऑप्सन को अच्छे से समझना है उ डेमोक्रेसी का इस्थान जरूर यह होना कख्षा में तब यह प्रोग्रेसिव क्लासरूम बनेगा जब उसमें डेमोक्रेसी होगी क्लास में डेमोक्रेसी होगी सबको बोलने का हग होगा सबको अपनी बात करने का बात रखने का बात करने का हग होगा ठीक है सेक्ट अप्सन ह विध्यारतियों को स्वयम की सामजिक समस्यां को सुल्जाने में सच्छम होना चाहिए। Curiosity does not belong to the inherent nature of the student rather it is to be cultivated जिग्यासा विध्यारतियों के स्वयभाप में अंत्र निहरत नहीं है अपूति इसका सनवर्धन या करसर करना चाहिए। 4th option is students should be observed and not here in the classroom कक्षा में विध्यारतियों का निरक्षल करना चाहिए नेकी सुनना चाहिए। तो इसमा में देखना है आगर हम बात करें जॉन डेवी के तो जॉन डेवी ने कहा था इस्टुडेंट को कैसा होना चाहिए। स्टुडेंट सुड्वी एबल स्टुडेंट एबल हो जाना चाहिए विध्यारतियों को स्वेम ही सामाजिक समस्याव को सुल जाने का सक्षम होना चाहिए। को जाने के वह सॉल्ब उसको कर सके ओए ठीक है जलिए नेक्सकों रही है आपने आप में पिर्थक स्वेतंत्री है ठीक है व्यक्ति की भावना को विक्सित करने का प्रियास कर रही है वह विक्सित कर रही है तो वो क्या विक्सित कर रही है वो separate होना, self-governing अपने काम करना, खुद करना ठीक है, तो हम बात करें headed for rule नहीं, autonomy teenage arrogance, maturity साफ-साफ दीख रहा है यह strike करना चाहिए फॉरन autonomy की वो प्रियास वो कर रही है ठीक है, इसका जो option होगा 20 का option सही होगा next question है our teacher says to her class as individual assignment are designed to help individual student run more effectively all students should complete assignment prescribed without any assistance, ठीक है, कोई उनको assignment दिया गया बच्चों को ठीक है, individual assignment है ठीक है, all students should assignment complete कर ले ठीक है, with without any assistance, मतलब जितने भी किसी भी help के बिना वो assignment जो पूरा कर लेते हैं she is referring to which of the following stage of कोहलबर की, कोहलबर की कौन सी stage में आता है ठीक है, हिंदी वाले देख लेते हैं एक सिक्षि का अपनी कक्छा किसे कहती है सभी पिरकार के पिर्दकार्यों, assignment जो है करें और कौलबर के किस नेतिक विकास के चरण को वो संकेत दे रही है ठीक है, तो इसमें बात कर रहे हैं, conventional stage दे रहे हैं, इसमें फोर जो conventional stage में, फोर law and order की बात करिए, ठीक है, पोस्ट conventional stage में, जो five है social contract की बात करिए pre-conventional stage में punishment, audience की बात करिए pre-conventional stage में individual and exchange की बात करिए, ठीक है, तो हम देखा जाए, law and order से यहां पर कुछ related नहीं है, social contract का भी इसमें नहीं है, punishment का भी नहीं है individual का, individual की बात हो रही है, इसमें जो statement ये दिया इन्होंने, इसमें individual की बात हो रही है and exchange की बात हो रही है ठीक है, तो इक कौन सी stage में आएगा, ये जो आएगा pre-conventional की stage में आएगा, जो call work की stage इसका जो option होगा, कौन सा deal का option सही होगा चलिए, next question है which one which one of the which of the following is based on why gods की why gods की की जो social culture theory है, ठीक है कौन सा इनमें से base है बहुत ही important question है, बहुत ही बढ़िया question है, ठीक है निमिलिखित में से कौन सा why gods की के सामाजिक, सांस्कृतिक सिधान पर आधरित है, ठीक है operant conditioning है, reciprocal teaching है, culture neutral cognitive development, insight learning है पहले जो आपको learning जो theories of learning है, वो आनी चाहिए तो आप तो पहली कह दो कि यह नहीं होगी, यह नहीं होगी दो option तो ऐसी है, तुम इसको remove कर सकते हो, बहुत ही आसानी कि रहा है बचे, दो option इसमें देखने हैं हमें कैसे select करना है social culture theory में क्या है, यह उसकी क्या है, यह application है ठीक है, reciprocal teaching बहुत important teaching है culture neutral cognitive development इन्होंने इन की बात नहीं करी थी, इन्होंने social interaction की बात करी थी, तो इसका option जो B सही होगा मैं बता दूँ, इसमें एक जो आती है cooperative learning cooperative learning, याद रखिए यह पूछ ले जाता है, cooperative cooperative learning and reciprocal teaching reciprocal teaching यह दो बहुत ही important जो है, इसकी जो जिन पर बेस है, जो strategy है, बहुत ही important है cooperative learning and reciprocal teaching, आपको इडेटेल में अगर पढ़नी है, तो मैंने वीडियो अपलोड कर रही है social culture theory है नाम से वह आप देख ली जाएगा, उसमें बहुत ही detail में दे रखा है, ठीक है चलिए, next question है in the progressive model of education as implemented by CBSC, progressive जो model of education है, CBSC ने implement किया, socialization of children is done, क्यों बच्चों का socialization अच्छी तरह से हो सके, in such a way so as the expect them तो उससे क्या expect करते हैं, ठीकि हिंदी बहना देखते हैं, के मा CB, sorry, CBSC द्वारा अपनाए गई, प्रिगती सील सिक्षा के प्रतिमान में बच्चों का सामाजी करना, इस प्रिकार से क्या जाता है, क्या जाता है उससे अपेट्च्छा की जा सकती है, ठीक है तो इसमें option रखें, give up the time consuming social habit and learn how to score good grades, ठीक है वे समय वे समय nest करने वाले सामाजीक आज़ेतों प्रकरतियों का प्तियाग करें और सीखें कि किस प्रकार अच्छी स्रेलिया पाई जा सकती है स्रेलिय का बात कर रहा है, great की बात कर रहा है be an active participant in the group work and learn social skill वे सामुई कारियों के संक्रिय भागी दारिता का निर्वा करें तता सामाजी कोसल सीखें the rule of regulation of society without questioning वे बिना प्रिसन उठाए सामाज के नियमों का विनयमों का अनुपालन करने के लिए तयार हो सकें तो इसमें जो हुआ था जो CBSC न करा था progressive model of education में इसमें time consuming social habit की बात कर रहा है यह तो इसका नहीं होगा option be an active participant होना चाहिए in the group and social learn social skill बच्चा सीखे तो इसका जो option B सही होगा C नहीं होगा ठीक है वे सामोई कार्य के सक्रिय भागिदारिता का निर्वा करें तता सामा जी कोसल सीखें ठीक है चलिए next question चलते है next question है Sita has learned to eat rice बहुत यह अच्छा question है and dal with her hand when she is given dal and rice mix कर देती है rice and dal को and start eating खाना कर देती है she has eating rice and dal into her schema for doing things बहुत यह बढ़ी कोस्चन है यह जो वाइगोट्स की है उस पर बेस जो वाइगोट्स की थियोरी है उस पर बेस यह कोस्चन है इसकीमा की बात हो रही है तो वाइगोट्स sorry sorry यह जब उसे डाल और चाल दिये जाते हैं तो वह दाल चाल मिला कर खाने लगती है उसने चीजों को करने के लिए अपने इसकीमा में दाल और चावल खाने को कर लिया क्या कर लिया accommodated कर लिया assimilated कर लिया appropriated कर लिया initiated कर लिया ठीक है तो इसमें जो है दो option तो बिल्कुल देखती तुमारे खतम हो रहे हैं यह तो प्याजे से related है ही नहीं accommodation या accommodated assimilation या assimilated की बात करी थी उसने assimilation तो क्या होता है कोई new जो चीज को acquire करना उसने new चीज acquire करी जैसे rice और दाल उनने acquire कर लिए वो तो assimilate होगा उनको मिला के उनने फिर खाया तो यह क्या होगा यह accommodation हुआ तो इसका जो होगा answer accommodated जो होगा उसका accommodation उसने कर लिया अपने iskima में इसका जो option होगा इसका A सही होगा चलिए next question है 74 our teacher wishes teacher की जो wish है to help her student to appropriate multiple views of a situation she provide her students multiple opportunities to debate on this situation in a different group according to why gods की perspective यह बहुत ही ज्याना वाइगोर्स की perspective our student will various views and develop multiple perspective develop करता है multiple perspective of the situation on their own जो खुद की है एक सिक्षे का अपने सिक्षार्तियों को की इस रूप में मदद करना चाहती है कि वे एक ऐसे स्थिती के अनेक द्रेश्टी कोणों की सराना कर सके हैं वे विभिन समूओं में एक स्थिती पर वाद विवात करने के अनेक अफसर उपलत कराती है why gods की के परीपिछे के अनुसार उसके सिक्षार्ति विभिन ड्रेश्टीकोडों को करेंगे और अपने तरीके से उस स्थिती के अनेक परीपिछे विक्सित करेंगे तो इसमें क्या है, यह internalize हो रहा है, construct हो रहा है, operationalize हो रहा है, या rationalize हो रहा है, तो इसमें हम देखा जाए, तो यह किसकी बात हो रही है इसमें, खुद जो perspective है, multiple जो response है, जो वो उसके बारे में बताएंगे, अपने views देंगे, बहुत सारे views देंगे, तो construct क्या हो रहा है, construction हो होगा निर्माड करना ठीक है 74 का बी चले ने इस पोस्टन है अब पीटी टीचर वांट हर स्टुडेंट टू इंप्रूफ फिल्डिंग इन दा गैम में ऑफ किर्किट वीच वन ऑफ फॉलोविंग स्ट्रेटेजी विल बेस्ट हैल्फ इस्टुडेंट अचीव डेट कोल ठी ट्री luôn केंशर्फ के खेल में अपने सिक्षारतियों के छेते को सधाने चाता है निम्न में ऐसे कौन सी युकति सिक्षारतियों को अपने प्राप्त करने में सार्वति होगी बहुत लेक्शता ही तो बात कर रहा है एक सकऩने मेel प्रूल्डिंग में कित स्टूडेंट को बताना चाहिए किस तरह से अच्छी फिल्डिंग करे जाती है सिक्षार्थियों को यह बताना कि छेत्र रक्षड सीखना उनके लिए किस परकार महत्पूर है या फिर एक्स्प्रेंट करना चाहिए यह लॉजिक बिहाइं गुड्फिल्डिंग एंड औरेट उसक्सेस गुड्फिल्डिंग का जो लॉजिक है वह क्या है वह उसको एक्स्प्रेंट करना चाहिए बहतर छेत्र रक्षड और सफलता की दर के पीछे के तरक को इसक्षड करना चाहिए यह दिमोंस्टरेट को ईश्रक का अधीक अभ्यास कर ने चाहिए तो वह इसको कैसे वह अच्छी कर सकता है यह क्या है प्रैक्टिस समायी सथिक्षिए और एक नी चाहिए समया तो फिपी नहीं होगा यह नहीं होगा यह नहीं होगा कि विक्षारती के सम्मंध है प्रोसीस भी आधुन करण की प्रिक्रिया है यह adaptation of social norms की समाज के मांदेंडों के साथ अनुकूलन change in social norms समाजिक मांदेंडों में परिवर्तन तो इसमें देखना है कौन सा इसका option है अगर देखा जाए इसका option adaptation of social norms socialization क्या है जो social norms को उसको adapt करना adopt नहीं एक adapt होता है एक adopt होता है दोनों and adopt ठीक है adopt तो ऐसे कैसी ले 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 लेना adaptation में उसमें ढ़ल जाना ठीक है तो हमें क्या social norms को में adapt करना है तो इसका जो option होगा 76 का जो सी सही होगा चलिए next question है which one of the following is true about the role of heredity and environment ठीक है role of heredity and environment का क्या उसका role है बच्चे के development में यह question इसमें जो बच्चे के विकास में अनुवान सिक्ता और वातवर्ण की भुमिका के बारे में निम्लिकित मैंसे कौन सा सत्या है रिलेटिव कंट्रिब्यूशन औफ पियर्स एंड जीन्स आर नोट एडिटिव ठीक है सम्वेस को और पित्रेक पित्रेक का सापेक्ष योगदान योगात्मक नहीं है ठीक है बहुत ही ऑप्सन है ठीक है रिलेटिव कंट्रिब्यूशन पियर्स पियर्स किसमा आगे यह यह उप्शन है यह कहता है सहज रुजहान वातावर्र से शंब जबकि वास्तिवीक विकास के लिए अनुवानसिकता जरूरी है यह को समझो वाइल जब लगजय को डवलप्मेंट्स है डोईं जो डवलप्मेंट होगा यो में जो को है लिए डोईन है पुर्स इस यह अगी बोट Bin nature nature nurture debate nature nurture debate ठीक है? जो की अश्य कोई बेस है heritage and environment का बच्चे पर जो environment का ज़्याद है फरक पड़ता है? या फिर heritage का ज़्याद है फरक पड़ता है एक डिबेट है उटक है कोई कहता है इंवारिमेंट का ज़्याद है तो ये वाला option दो होगा नहीं इसका जो option होगा क्या होगा इसका option a b सभी लग रहा है दर लेटिव कंट्रुबिशन ऑफ पिर्स एंड जीन और नॉट एडिटिव तो पर लिए एक्ट्वल डवलपमेंड हो सकता है यह इसका सभी हो यह इसके दोनों option में कोई confusion है इन दोनों में से क्या सही है मुझे भी confirm नहीं हो रहा तो आप देख लिजेगा आपको इन दोनों में से एक option सही होगा कौन सा option सही है आप भी थोड़ा कुछ सोचेगा चलिए next question पर start करते हैं लोग which one of the following is true concept true है ठीक है development and learning आर ठीक है विकास और विकास और सीखना सामाजिक संस्कृति संदर्फ से है development and learning next time देखते next पर क्या था option development and learning लर्निंग ठीक है unaffected by socio-culture context ठीक है affect तो करती है इसका यह तो option होगा नहीं ठीक है second option student learn only in the certain way शिक्षार्थी एक निश्चित तरीके से सीखते हैं या फिर play is significant for cognition and social competence खेलना संग्यान या सामाजिक दक्ष्टा के लिए सार्थक है questioning by the teacher constraint cognitive development सिक्षक द्वारा पिर्शन पूछना संग्यान विकास विकास से बाधक है तो हमें देखना है उसमें पूछा तक कौन सा यह correct है ठीक है चलिए नेक्स्ट कोस्टन है कि अंडर्स्टेंड अंडर्स्टेंड अंडर्स्टेंडिंग दा हुमें ग्रोफ एंड डवलप्मेंट इनेबल्स आटीचर ठीक है मानब बुद्धी एवं विकास की समझ सिक्षड को को या के योग्ये बनाती है गैन कंट्रोल ओफ लेर्णर इमोशन वाइल टीचींग पढ़ा दे समय क्या है जो क्रूल करना जमोशन को हमें समझना घ्र जाया इस के समय सिक्षड के सिक्ष्यारतियों के सन्वेगों पन्यंतर बनाये रखना 이कली ऑब एबाउट टीचिंग ढाव上面 लेर्रणर विविद्ध पर सिक्षड के और सब्सक्राइब निस्पक शुरूब से अपने सिक्षड अभ्यास करने में तो हमें इसमें देखना है कौन सा इसका ऑप्शन सही है ठीक है तो बी किलियर एबाउट टीजिंग डाइवर्स लर्नर जो डाइवर्स लर्नर होते हैं जो अलग लग तरह से बच्चे सीखते हैं वो चीज हमें किलियर होना चाहिए बच्चे किस तरह से सीखते हैं किस तरह से उनकी एफेक्टिव लर्निंग होती है विविद सिक्ष ना आई है तो लाइक करें कमेंड करें सब्सक्राइब करें और जादा से जादा सेयर करें ताकि और लोग भी इससे उनको लाब हो सकें उनको भी फायदा हो सकें ठीक है ठीक है ठीक्यू